हेलो फ्रेंड्स, वेल्कम बैक टो माई चैनल, लाइफ इस इजी, मैं आकृती, मैं याँ शेयर करती हूँ अपनी रेसिपीज और उससे रिलेटेड इजी कोकिंग टिप्स एंड ट्रिक्स, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, आज मैं बना रही हूँ तिल, मुंगफली और गर्मी बनी रहती है, लड्डू को मैं गुड के साथ बनाऊंगी, पर मैं गुड की चास्मी के साथ लड्डू नहीं बनाऊंगी, मैं लड्डू बनाने में यूज करूंगी, मिक्सी का, ये तिल, गुड और नारियल के लड्डू बनाने का बहुत ही नया तरीका है, और ब लडू जरूर बनाईए और यह बनाना बहुत आसान है और बनने के बाद यह इतनी सॉफ्ट बनती है कि मूँ में डालते ही घुल जाती है कई लोग गुड की चासनी के साथ लडू बनाने में थोड़ा सही चकते हैं क्योंकि गुड की चासनी का सही अंदाज नहीं होने के कार नारियल के लड़ू बना सकते हैं और बच्चों के साथ साथ बुजूर्ग भी इसे बढ़े चाव से खाएंगे क्योंकि यह लड़ू बहुत सौफ्ट बनती है इसे बनने में मुश्किल से 15-20 मिनट का ओवरॉल टाइम लगता है और आप जब भी चाहेंगे तो इसे बना कर सकते हैं तो चलिए लड़ू बनाने के लिए चलते हैं किचन में तिल मुंगफली नारियल के लड़ू बनाने के लिए मैंने एक कटोरी तिल एक कटोरी मुंगफली एक कटोरी से थोड़ा सा कम नारियल का बुराधा और साथ ही एक कटोरी से थोड़ा सा कम गन्ने का गुर लड़ू बनाने के लिए गन्य का गुड़ कहीं प्रयोग करिए इसे लड़ू अच्छी तरीके से बंदती है तार के गुड़ से लड़ू अच्छी तरीके से नहीं बन पाती तो आप गन्य का गुड़ कहीं यूज करिए लड़ू बनाने में चुकि लड़ू बनाने में मैं गूर की चाशनी का इस्तमाल नहीं कर रही हूँ इसलिए मैंने एक चमच घी लिया है घी एक नैचरल प्रिजर्वेटिव है तो वो लड़ू को लंबे समय तक के लिए फ्रेश रखेगा और गूर के साथ लड़ू को बांधने में भी घी मदद करेगा इसलिए मैंने एक अधा दिया है और हाई गैस फ्लेम पर कडाही गर्म हो रही है और अब कडाही गर्म हो चुकी है तो मैंने इसमें एक कटोरी मुंगफली डाल दिया है मुंगफली को मैं मीडियम गैस फ्लेम पर भून रही हूँ और मुंगफली को सूखा ही भूनना है जब मुंगफली तो मैं मुंग फली को लगतार चलाते वे भून रही हूं और धीरे दीरे देखिए इसका color भी चेंज हो रहा है और इसके चटकने की आवाज भी कम होती जा रही है तो मुंग फली पुरी तरीके से भून गई है इसका color देखकर समझ में आ रहा है और ग्यास का क्षिछ के सिक्षिए ठीक कर रहा कि क्योंकि दिल को नियुक्ष सुक्षि कहा है तो मैंने चेक और देubenश्थ लेंग फ्लेंप श्मान सक्षिण देश्थ वा आता सब्सक्षिता थी अहता है हैन् crítी को भूंक्त लागतार से हलाते हमस्तना है तिल को हमें जादा ने भुना है तिल को जादा भुनने पर खाने में करवी लगने लगती है तो इसे 2-3 मिनट तक भुनने पर और ग्यास का फ्लेम मैं रॉय कर दिया है और अब तिल को ठंडा करने के लिए मैं इसे दूसरे बर्तन में ट्रांसफर कर रही है हूँ 004 और तिल को ठंडे हून के लिए चोड़ देते हैं और इस कड़ाही में अब नारियल का बुराधा मैं भून लूगी तो मैंने कड़ाही में नारियल का बुराधा ढाल दिया और नारियल के बुराधा को लोग गैस फ्लेम पर ही भूनूगी, इसे मुश्किल से 30-40 सेकंड तक लगतार चलाते हुई भूनना है, इतनी देर में ल नाडियल से खुश्बू आने लगती है और इसका नैचरल ओयल भी निकल जाता है नाडियल के बुरादर से खुश्बू आने लगी है और यह पुरी तरीके से भून चुका है तो मैंने ग्यास का फ्लेम आफ कर दिया है और जब तक यह ठंडा होता है तब तक मैं मुंगफली का चिलका उतार लेते हूं मुंफली से निकालकर मैंने इसे अच्छे से साफ लिया है तील और मूंफली थंडी हो गई है तो बारी-बारी से तिल और मुंफली को पीस लोंगी moved मिक्सी में तील डाल रही हूँ इसे बस 5-10 सेकेंड के लिए ही ग्राइंड करोंगी क्योंकि तेल का पाउडर नहीं पनाना है मिक्सी में इसे ऐसे ग्राइंड करना है कि कुछ तील साबूत भी दिखाई दें तिल अच्छे से पिस गई है अब मैं इसे दूसरे बर्तन में ट् लिए मिक्सी का ढाल चाहिए बिलकुल बारीक पीस लेना जिससे की इसनous आपर ऑफाली को मैं पहले ही इमाम दस्ते में कूट लिया था और इसे बिलकुल चिकना होने तक ग्राइंड करना है इसं से लड्डूघ अंच्छे सरे is bought you अश्यांत क्राईब करने पर कुछ पी तरीके से और गृड को चिकना करना है तो इस में मैं कि अधा चमच घी डाल हूँ और इसे फिर से ग्राइंड करने के बाद देखिए ये कितना चिकना हो गया है इससे लड़ू बहुत ही टेस्टी और सॉफ्ट बनेगा तिल, मुंफली और गुण मिक्सी में अच्छे से ग्राइंड हो गए हैं तो अब इन्हें घी के साथ मिक्स करके गोल-गोल बानते वे लड़ू बनाना है और मुंफली और तिल को मैंने जिस बरतन में रखा था उसी बरतन में नारियल का बुरादा डाल दिया है और अब गु थोड़ा सा स्टिकी होता है जिससे की लड़ू को बांधने में बहुत हिल्प मिलती है पर मिक्सी से निकालने में थोड़ी सी परिशानी हो रही है गुण को मैंने मिक्सी से निकाल लिया है और अब गुण को मुंफली तिल और नारियल के बुरादा के साथ अच्छे से मिक मिल गया है आप देख सकते हैं तो अब इस मिक्षर को मैं हाथ से दबा कर चेक कर लेती हूं कि अच्छे से बंध रहा है या नहीं यह बंध तो रहा है पर मैं इसमें आधा चम्मच घी मिला रही हूं इसे लड़ू और आसानी से बंदेगा घी डालने के बाद इसे एक बार फ तो यह मिक्षर कुछ इस तरीके से हो गया है और लड़ू बनाने के लिए मैं हथेली में थोड़ा सा घी लगा रही हूं जिससे लड़ू बनाने में आसानी होगी जितने बड़े साइस का लड़ू बनाना है उसी हिसाब से मैंने मिक्षर हाथ में लिया है और इसे दबाते हुए बांध रही हूँ जब यह अच्छी तरीके से बंध जाएगा तो दोनों हथेरियों के बीच में रखकर इसे बिना दबाते हुए लड्डू का शेप दे रही हूँ देखे लड्डू बन गया है और लड्डू के में कुछ एक तिल भी दिखाई दे रहे हैं क्योंकि ति तो मैं लड्डू बना रही हूँ और इसमें बस एक चम्मिच घी लगा है जब मैं सारे लड्डू बना लूंगी तो मैं हाथ से तोड़कर आपको दिखाऊँगी कि यह कितना सौफट बना है तो सारे लड्डू मैंने बना लिये हैं और देखिए मैं आपको बीच से तोड यह आसानी से हाथ से तूट गया है और यह जितना मुलायम है खाने के बाद मक्षन की तरह उसी तरीके से मूह में घुल जाता है तो इस तरीके से आप लड्डू बनाईए और अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर करिए लड्डू दस से बारा दिन तक बिना फ्रिज में ड पसंद आये तो जल्दी से इसे एक लाइक दे दीजिए सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को प्रेस करिए बिल आइकन जिससे फ्यूचर में आने वाली मेरी सभी नई नई रेसिपी की नोटिफिकेशन्स आपको सबसे पहले मिलती रहेंगी आप अगर मेरी दूसरी रेसिप में आप वहां से जाकर चेक कर सकते हैं तो मिलती हूँ आप से एक नई रेसिपी के साथ तब तक हेल्दी खाईए खुश रहिए